हर रोज की तरह उस दिन भी मंदार नगर गांव के चेक पोस्ट के पास ड्यूटी पर तैनात थे चिदम्बरम और उनके कांस्टेबल वीरराज। तब चिदम्बर ने कहा,
वीरराज, हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि वो चोर पकड़ में आ जाए?
इस पर वीरराज ने कहा,
आप तो एसआई हो और मैं हेड भी नहीं, साधारण सा एक कांस्टेबल हूँ। जैसा आप कहोगे मैं वैसा ही करूँगा सर।
अरे वीरराज, जीवन में कभी कभी ऐसी छोटी मोटी चीजों को नजरअंदाज कर देना चाहिए, यूं दिल पे नहीं लेते।
तब होगा यूं कि अखबार में छपने वाली हर समाचार को सच मानकर आपको एसआई से निकालकर हेड बना देंगे और मुझे किसी छोटे मोटे गांव में ट्रांसफर करा देंगे। तब आपके लिए ड्यूटी ना करने की खुशी साथ लिए मैं तो चला जाऊंगा।
ऐसी डराने वाली बात करना तो छोड़ो और उस चोर को कैसे पकड़ना है ये सोचो।
सर, फिर से वही कहूंगा, आप एसआई हो और मैं एक मामूली सा कांस्टेबल।
अरे वीरराज, ऐसी बात नहीं है, हम अपनी ड्यूटी इतने परफेक्टली कर रहे हैं। छोटे बड़े यहाँ तक कि बुजुर्गों को भी हम बिना चेकिंग के यहाँ से नहीं भेज रहे, फिर भी चोरी किए हुए पैसों की हेराफेरी कैसे हो पा रही है?
अक्ल से सर।
जिस चेक पोस्ट पर मैं ड्यूटी पर तैनात हूँ, यहीं से ज्यादा चोरी हो रही है। अखबार में यही छप रहा है कि यहाँ पर तैनात ऑफिसर खर्राटे लेते हुए सो रहे होंगे और इसी को सच मानकर उच्च अधिकारी मुझसे नाराज भी है।
इस बात की हमें खुशी माननी चाहिए कि वो सिर्फ हमसे नाराज हैं, पर हमारा अंडमान निकोबार जैसी जगह ट्रांसफर नहीं करा रहे।
यूं जब दोनों बात कर रहे थे तभी दूर से कीर्ति और बालू नाम के दो बच्चे अपने ठेले पर बड़े बड़े तरबूज रख लेकर आते हुए दिखाई दिए।
दीदी, पुलिस तो हमें ही देख रही है।
हाँ बालू, देखेंगे जरूर, पर हमें चेक नहीं करेंगे, तो चिंता मत कर और चुपचाप सीधे सीधे चलता रहे। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो मैं बात कर लूंगी।
अगर कुत्तों की तरह सूंघ कर पता कर ले कि इन तरबूजों के अंदर पैसे हैं तो?
चिदम्बर सर में कुत्ते जैसे कोई गुण नहीं है, अगर होते तो अब तक हमें पकड़ ना लेते।
नहीं दीदी, कभी नहीं पकड़ पाए और ना ही कभी उन्हें शक हुआ है हम पर।
चल एक बार के लिए हम ये मान भी ले कि आज वो हमारी बहुत अच्छे से जांच करेंगे, तभी हमारे पास वहाँ से बच निकलने का रास्ता भी तो है। बस उसका इस्तेमाल कर हम वहाँ से छूट जाएंगे। ऐसा उन दोनों ने सोचा और तरबूज के ठेले को ढकेलते हुए आगे बढ़ने लगे। बच्चों को उनकी ओर आते हुए वीरराज ने देखा और उसे हमेशा की तरह बच्चों पर शक हुआ। उसने फिर से एसआई से कहने की कोशिश की।
सर, ना जाने क्यों मुझे इन बच्चों को ही देखकर लगता है जैसे यही चोर हैं।
वीरराज, तुम फिर से उन मासूम बच्चों के पीछे लग गए। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारे मांगे हुए 100 रुपए कभी दिए ना हो उन्होंने। हमेशा उन बच्चों को ही टारगेट बनाकर रखते हो।
सर, टारगेट वाली कोई बात नहीं है, एक बार अपना दिमाग लड़ाकर सोचो तो आपको ही समझ में आ जाएगा।
यूं धीरे से खुसुर फुसुर करते हुए वीरराज ने चिदम्बर के कान में कोई रहस्य वाली बात बताई।
अरे हाँ चिदम्बर, मैंने तो कभी इस तरह से सोचा ही नहीं। अब मुझे भी ऐसा ही लगता है कि ये दोनों बच्चे ही चोर हैं। अभी हम उन दोनों को अच्छे से चेक कर लेते हैं, फिर अखबार में आइंदा ऐसी खबर नहीं छपेगी कि यहाँ पर ड्यूटी पर तैनात अफसर सोते नहीं।
ऐसा मन में ठानकर वे दोनों चेक पोस्ट के पास उन दोनों बच्चों के आने की राह देखने लगे। कीर्ति और बालू अपना ठेला ढकेलते हुए वहां तक पहुंच गए। चिदम्बर ने उनका रास्ता रोक लिया।
नमस्ते चिदम्बर सर, क्या आप चेकिंग कर लोगे?
ऐसे कीर्ति ने पूछा।
हाँ हाँ नमस्ते बच्चों, क्या करें, ड्यूटी है, चेक तो करना ही पड़ेगा, चाहे बच्चे हो या बच्चों की माँ। अभी कर लेता हूँ।
तरबूज के ठेले पर आपको क्या मिल पाएगा सर जी, सिवाय तरबूज के बीजों के?
अगर तुम दोनों अपनी जबान बंद रखोगे तो हम अपनी ड्यूटी कर लेंगे।
ऐसा कहकर वीरराज ने ठेले पर से एक तरबूज उठाया और उसे थपाक से जमीन पर गिराकर फोड़ दिया। तरबूज के दो टुकड़े हो गए, पर उसके अंदर कुछ न था।
सर, तरबूज के अंदर से उसके गूदा के अलावा और कुछ भी नहीं निकलेगा सर। हम कोई चोर बच्चे नहीं हैं सर, हम दोनों ईमानदारी से फलों को बेचने का काम करते हैं सर।
फिर बालू ने भी कहा,
सर जी, अगर आप चाहो तो आपको दो तरबूज ऐसे ही मुफ्त में दे देंगे, पर हमें यहाँ से जाने दीजिए ना सर।
हाँ हाँ जरूर भेजूंगा। बच्चों तुम दोनों यही रहोगे।
ये कहकर चिदम्बर ने उन दोनों बच्चों को पकड़ लिया। दूसरी ओर कांस्टेबल वीरराज ने ठेले पर से एक एक तरबूज उठाकर जमीन पर पटकने लगा। कीर्ति और बालू चिल्ला चिल्लाकर उनसे विनती करते रहे, पर कांस्टेबल ने उनकी एक न सुनी और एक एक कर वीरराज ने कुछ 5-6 तरबूज जमीन पर पटके, जिनमें से उन्हें चोरी किए हुए पैसे मिल गए। ये देख दोनों पुलिस बहुत खुश हो गए, पर कीर्ति और बालू बहुत घबराए हुए थे। खुश हो रहे दोनों पुलिस को देखकर वे दोनों कांपने लगे। तब कांस्टेबल वीरराज ने कहा,
सर, कहा था ना मैंने, बच्चे ही चोर होंगे। अब इन दोनों को हम सीआई सर के पास ले जाते हैं सर।
फिर चिदम्बर और वीरराज दोनों उन बच्चों को अपने साथ लिए सीआई सर के पास गए। तब एसआई चिदम्बर ने सर को सारी बात साफ साफ बताई। उनसे सारी बात जानने के बाद सीआई सर ने कहा,
तरबूज के अंदर पैसे छुपाकर ये दोनों ही वो बच्चे हैं जो पैसों की हेरा फेरी कर रहे थे, यही कहना चाहते हो ना?
उस पर वीरराज ने कहा,
क्या ये सच है कि तुम दोनों ने ही ये चोरी की है?
एक मिनट सर, आप पहले ये सुनिए।
कीर्ति ने अपने पास रहे एक सेलफोन में एक ऑडियो क्लिप को ऑन किया। उस ऑडियो क्लिप में चिदम्बर की आवाज साफ साफ सुनाई दे रही थी।
वीरराज, जैसे तुमने कहा, हम दोनों को किसी भी तरह इन दोनों बच्चों को ही चोर साबित करना होगा। जरूरत पड़ी तो हमें अपने तरीके अपनाकर अपनी नौकरियों को बचा लेना होगा।
असलियत जान लेने के बाद सीआई सर ने दोनों बच्चों से माफी मांगी और वहां से उन्हें भेज दिया। गुनाह पकड़े जाने पर चिदम्बर और वीरराज कांपते हुए वहीं खड़े रहे।
गोवर्धनपुर नाम के गांव में कीर्ति और बालू नाम के अनाथ बच्चे रहा करते थे। कीर्ति और बालू उस गांव में उन्हें जो भी काम मिलता वो किया करते। बदले में मिले पैसे और अन्न से एक छोटी सी झोपड़ी में रहते हुए अपना गुजारा कर रहे थे। हर रोज की तरह उस दिन भी दोनों ने पड़ोस वालों का दिया हुआ खाना, मिठाई, फल, खिलौने ये सभी चीजें लेकर आए। दीवार पर रखी अपनी माँ की तस्वीर के सामने रखा। दुखी मन से माँ के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा,
माँ, आज मैं और दीदी बहुत दुखी है। हम दोनों के आंसू थम नहीं रहे। कल परसों से ज्यादा आज तुम्हारी बहुत याद आ रही है।
यूं रो रो कर बालू ने कहा। कीर्ति भी बोली,
कहते हैं कि आज मदर्स डे है, कहा कि आज माँ को भगवान की तरह पूजना चाहिए। तुम तो हमारे साथ नहीं हो माँ, सिर्फ तस्वीर में हो। इसीलिए गांव वालों ने हमें जो खाना, मिठाई, फल, खिलौने दिए हैं, हमने सब तुम्हारे सामने रखा। माँ, तुम हमें छोड़कर यूं अनाथ बनकर क्यों चली गई? हमारे कई बार पूछने पर भी कि पापा कैसे दिखते हैं, कहाँ रहते हैं, तुमने बताया ही नहीं। और यूं बिना बताए ही हमें छोड़कर चली गई कि कम से कम मेरे लिए तुम्हें जीने का मन नहीं किया माँ। दीदी को तो तुम्हारा प्यार थोड़ा बहुत मिला भी है, मुझे तो उतना भी नहीं। मैं तो दीदी में ही तुम्हारा प्यार ढूंढता हूँ माँ।
यूं रो रो कर कह रहे बालू की बात सुनकर कीर्ति बहुत भावुक हो गई। वो अपने भाई को कस के पकड़कर रोना चाहती थी, पर कीर्ति ने खुद को ये सोचकर रोक लिया कि अगर वो रोएगी तो बालू भी और ज्यादा रोएगा।
आज गांव के सभी बच्चे मदर्स डे के उपलक्ष्य में अपनी अपनी माँ के साथ कितना खेल कूद रहे हैं। अगर हमारी भी माँ हमारे साथ होती तो मैं और दीदी भी बहुत मस्ती करते। ये सोच सोच कर हमें जितना बुरा लगा है ना माँ, हम ये शब्दों में नहीं बता सकते।
इस तरह कीर्ति और बालू अपनी मरी हुई माँ के तस्वीर के सामने खड़े होकर बहुत देर तक रोते रहे। फिर माँ की तस्वीर के सामने रखा हुआ खाना, मिठाई, फल वो अपने सामने लेकर बैठ गए। दोनों भाई बहन अपने आंसू पोंछकर खाना खाने ही वाले थे कि अचानक उन्हें आवाज सुनाई दी, जैसे किसी ने कीर्ति और बालू कहकर पुकारा हो। झट से उन दोनों ने पलट कर देखा तो वहां उनकी माँ की आत्मा बैठी हुई थी। दोनों उसे देखकर बहुत घबरा गए। तब माँ की आत्मा ने अपने बच्चों से कहा, बच्चों, मैं हूँ तुम्हारी माँ, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगी। मैं मर चुकी हूँ ना, पर भूत बनकर अब तुम्हारे लिए वापस आई हूँ। मैं तुम दोनों का दर्द देख नहीं पाई। भूत आत्मा के रूप में ही क्यों न हो, मैं तुम्हारे पास चली आई। मैं ही तुम्हें अपने हाथों से खिलाऊंगी। खाओ बच्चों, खाओ ना।
लेकिन कीर्ति और बालू उसे देखकर अब भी डर रहे थे।
नहीं नहीं, हमें कुछ मत करो।
माँ ने उनका डर भगाने की कोशिश की। अरे मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊंगी। चलो मैं अपने हाथ से खाना मिला कर देती हूँ, तुम दोनों खा लेना। माँ के कहने पर भी बालू बोला,
हमारी माँ तो मर चुकी है, वो हमें अनाथ बनाकर भगवान जी के पास चली गई है। तुम हमारी माँ नहीं हो सकती, तुम यहाँ से चली जाओ।
हे भगवान, अब मैं इन्हें कैसे समझाऊं कि मैं ही इनकी माँ हूँ। बच्चों, मैं सच कह रही हूँ, मैं ही तुम्हारी माँ हूँ।
भूतात्मा जी, आप अगर हमें कुछ करने आई हैं तो मेरे साथ ही करना, मेरे भाई को कुछ मत करना, वो अभी बहुत छोटा है, उसे नुकसान मत पहुंचाना।
बालू तुरंत बोला,
नहीं नहीं भूतात्मा जी, आप अगर मेरी दीदी को मार दोगे तो मुझे भी साथ में मार देना। मेरा इस दुनिया में दीदी के अलावा कोई नहीं, अगर वो नहीं रहेगी तो मैं भी नहीं रहूंगा। आप मुझे भी दीदी के साथ ले जाना।
तुम दोनों का एक दूसरे के लिए प्यार देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, पर तुम दोनों जैसा समझ रहे हो, मैं तुम दोनों की जान लेने नहीं आई हूँ, मेरा विश्वास करो। यूं दुखी होकर भूतात्मा ने उनसे विनती की। माँ की तड़प को दोनों बच्चों ने पहचान लिया।
अच्छा, अगर आप हमारी माँ हो तो अपना बायां हाथ दिखाओ।
हाँ देख लो, मेरे इस हाथ के तलवे पर इमली के बीज जितना तिल है। माँ ने तुरंत अपना बायां हाथ बच्चों को दिखाया। कीर्ति और बालू ने देखा सचमुच में उसके हाथ पर तिल था। तब कीर्ति ने आखिरकार उस भूत आत्मा को अपनी माँ मान लिया। कीर्ति रोने लगी।
माँ, क्या सच में तुम हमारे लिए आई हो? बालू देख, ये सच में हमारी माँ है। हमें प्यार देने के लिए ये हमारे लिए भूत आत्मा बनकर वापस लौट आई है। बालू। माँ, तुमने तो दीदी को बहुत प्यार दिया था ना, मुझे बिना प्यार दिए चली गई थी। अब दीदी के साथ मुझे भी प्यार करो ना माँ।
बच्चों की बातें सुन माँ से रहा नहीं गया। उसने तुरंत थाली अपने हाथ में ली और दोनों को अपने हाथ से खाना खिलाने लगी। कीर्ति और बालू भी बहुत खुश होकर अपनी माँ के हाथ से खाना खा रहे थे।
अब तुम हमारे साथ ही रहोगी ना?
नहीं बच्चों, मैं भूत आत्मा हूँ ना, मैं ज्यादा देर तक बाहर नहीं रह सकती। हाँ, पर मैं हर रोज आऊंगी, तुम दोनों के लिए तरह तरह के पकवान बनाऊंगी। यूं माँ भूतात्मा ने बच्चों से कहा और फिर से अपने बच्चों को खाना खिलाने लगी। यूं ही दिन बीत रहे थे। शाम होते ही कीर्ति और बालू की माँ भूत आत्मा उन दोनों के पास आ जाती, उन्हें तरह तरह के व्यंजन बनाकर खिलाती, खूब सारी कहानियां सुनाती।